हेलो एबरिवन वेलकम टो एक लब्या स्टेडी पॉइंट और मेरा नाम है सचिन और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को सी बीए सी बोड एक्जाम 2024 क्लास 12 हिंदी इलेक्टिव जो आपका सब्जेक्ट है यहां से जो आपका चैप्टर है सूर्दास की जोपड़ी इसक कर सकते हैं और अगर आपको PDF नोट्स डाउनलोड करने हैं तो आप क्लास 12 ESP न्यू ग्रूप सर्च मारें वहां पे आपको नोट्स मिल जाएंगे सबसे पहला सवाल है हमारा शूलहा ठंडा किया होता तो दुश्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता इसकी आधार पर सूर्दास की मनोस्तिती का वर्णन करो सो देखो सूर्दास जो है केरेक्टर है इस स्टोरी का वो एक दृष्टी हीन व्यक्ती है means वो ब्लाइंड है और वो लेकिन अपने जीवन से दुखी नहीं खुश है संतु स्टेज ऐसा भी है वो भीग मांगता है और भीग मांगकर उसको लगबग 500 से कुछ अधिक और वो दूसरों के परती हमेशा दयाबाव रखता है means दूसरों से हमेशा अच्छा व्यवार करता है दूसरों के लिए सिंपती रखता है और गाओं के अंदर भैरो नाम से एक व्यक्ति रहता था जो कि सूर्दास से बहुत जलता था उससे बहुत ही जादा इर्शा करता तो जब भैरो अपनी पतनी सुभागी को मारता था पीटता था तो वो सुभागी जो है भाग कर सूर्दास की जोपड़ी में छुप जाती थी और सूर्दास उसकी मदद भी कर देता था क्योंकि वो थोड़ा दयालू और काइंड था तो गाओं के लोग जो है वो अब तो मैं सूर्दास की जोपड़ी जला दूँगा ठीक है और उसने क्या करा कि सूर्दास की जोपड़ी में आग लगा दी इसी कारण से और जो चांदी के 500 से जादा रुपए जितने भी थे वो पोटली भी चुरा ली और जब सूर्दास की जोपड़ी धू-धू करके ज जलती है तो आस-पास रहने वाले लोग सारे खटा हो जाते हैं भाई ये क्या हो रहा है और सभी लोग जोपड़ी जलने पर दुख व्यक्त करते हैं कि यार इतना जादा बुरा हो गया और लोगों को इस बात का पता है कि बहरो सूर्दास से इरश्या करता था ठीक है और इसलिए जब जगदर सूर्दास से पूछता है कि क्या आज चूला ठंडा नहीं किया था मिन्स एक जगदर नाम का व्यक्ति है वो सूर्दास को कहता है कि भाई ये आग कैसे लग गई चूला बूला मतलब जो जलता है उसकी आग तो नहीं है चूला ठंडा अगर ना भूल जा रहा है तो जब आग भुझी तो सभी लोग अपने अपने घर को चले गए लेकिन सूरदास वहीं बैटकर आग के ठंडी होने का इंतिजार करता है और उसे इस बात का दुख नहीं था कि उसकी जोपड़ी जल गई उसको इस बात का दुख था कि मेरी पोटली चुडा ली यार मेरे पोटली में मैंने बहुत ही उमर भर की अपनी कमाई रखी थी उस पोटली को वो अपने पूरवजों तथा मतलब जितना भी वो पैसा मिला है वो पूरवजों की ही उसको मनी मानता था ठीक है और वो क्या करता था कि वो ही पोटली उसके लिए सब कुछ थी और उ जो इसकी कमाई के जो 500 से जादा चांदी के पैसे थे जितने भी वो भैरो चुरा कर ले जाता है और इसके अलावा मैं आपको बताऊँ सूर्दास जो है वो बहुत जादा इसी बात से मतलब आहत था कि यार मेरे पैसे क्यों चले गए ठीक है और वो जब ढूंडता है उसको कहीं भी वो पोटली नहीं मिलती ठीक है वो सिरफ राख ही राख मिलती है उसको माँ पे और कुछ भी नहीं मिलता उसको लगता है अगर पोटली जल भी गई तो चांदी तो मिली जाएगी यार चांदी के सिक्के थे ना यार कोई नोट थोड़ी दे जो जल गए होंगे तो वो राक को चानता है पर राक ही राक मिलती है कभी हाथ में बढ़तन आ रहा है कभी हाथ में इट का टुकड़ा आ रहा है पर पैसे नहीं मिल रहे वो इस राक को कभी यहां टटोलता है वहां टटोलता है जैसे पानी में मचलियां टटोल रहा हूँ और उसको पोटली कुछ नहीं मिलती आत्में तो फिर वो निराश और वेजयन हो जाता है अजानक उसका पैर फिसल गया और वो नीचे गिर गया और बहुत जादा चीखा और वो इसी राख पर बैठ कर रोने भी लगता है इतना बेबस हो जाता है विचारा और इसी के बारे में यहाँ पर प्रेमचन जी कहते हैं लेखक जो हैं हमारे कि फूस की राख नहीं थी जोपड़ी फूस की होती है कहते है बस उसकी जोपड़ी नहीं जली है फूस की उस विचारे की अब इलाशाई भी जल चुकी है इसकी जोपड़ी के साथ फिर है जगदर के मन में किस तरह का इरशय भाव जागा और क्यों आखिर जगदर जो एक और कैरेक्टर है स्काहानी का वो क्यों जलता है और किस से जलता है और क्यों इरशय करता है तो जगदर को पूरा विश्वास था कि सूर्दास की जोपड़ी में तो भाई बहरो नहीं आग लगाई होगी जगदर भी गाउं का यह व्यक्ति है और यह वो सोचकर बहरो के पास गया तो वो बहरो से कहता है कि लोग तुमारे उपर शक कर रहे है पहले तो बहरो आग लगाने की बात मानता ही नहीं है कहता भाई मेरा क्या मतलब मैंने आग नहीं लगई परन्तु जगदर के सामने वो मानता है कि हाँ भाई मैंने ही जलाई यह last में वो force करने पर वता देता है तो वो जगदर को वो थैली भी दिखाता है पोटली जिसमें पैसे थे जगदर के मन में यह आता है यार यह पैसे सिरफ यह लेके गया है इसका राज तो मुझे भी पता चल गया अब वो कहता है थोड़े पैसे मुझे भी दे ठीक है लेकिन सूर्दास की जो पोटली के पैसे थे तो वो बहरो को समझाता है कि वो पैसे वापिस कर दे पर बहरो कहता है कि मैं विल्कुल वापिस ने करूँगा मैं क्यों वापिस करूँ तो जगदर भैरो को पुलिस की मार के बारे में बताता है और ये भी कहता है कि गरीब की हाय बहुत बुरी होती है भैरो अगर उसने तुझे हाय दे दी तो तू मर जाएगा और इस बात को भैरो को कोई भाई असर ही नहीं पड़ता वो तो बंदा ऐसा है नशेडी वो मारता पीटता है वीवी को उसको क्या हाय क्या बाय उसको कोई लेना देना ही नहीं है तो वो मतलब जगदर की छाती पर साप लोटने लगे मिंस वो बहुत ज़ादा जलन करने लगा मनी मन सोचने लगा कि यार मेर पास भी काश पैसे होते अब वो भैरो तो मोच करेगा यार इस से एश एश होगी उसकी और वो अपने बारे में भी सोचता है मैं तो इतना पुन्य का काम करता हूँ मतलब दो कोडियों के लिए ये करता हूँ वो करता हूँ और बाट खोटे रखता हूँ मतलब तेल की मिठाई ही कहकर बेशता हूँ ठीक है और मतलब वो यही कहता है कि वो उपने बारे में भी सूचता है कि मैं कौनसा दिन बर पुन का काम करता हूं भैं, मतलब थोड़ा थोड़ा ऩोड़ा गलत काम तो मैं भी करता हूं कभी तोलने में गल्ती कर देता हूं वो यह काम करने के पीछे तो अपनी मजबूरी मानता है कि यार मुझे दो पैसे कमाने है वो मनी मन एक बार ये भी सोचता है कि काश ऐसा ही कोई माल उसके आत भी लग जाए जैसा ये भैरो लूट के आया है सो वो भैरो की अमीर होने की बात को लेकर जल रहा था सिंपल सी बात है और उसके मन में इरिश्य का बीच फूट रहा था और वो सूर्दास के पास जाता है और उसे बता देता है कि भाई तेरी पोटली जो है वो भैरो के पास है ठीक है अगला सवाल है सूर्दास जगदर से अपनी आर दिखानी को गुप्त क्यों रखना चाता था अब जगदर ने तो जाकर बताया जात नहीं होती means अगर कोई अंदा विखारी है तो उसके उपर गरीबी जचती है वो ऐसा कहता है अगर मेरे पास इतने पैसे होंगे तो मुझे शरम आ जाएगी लोग सोचेंगे इसके पास पैसा कहां से आया तो सूर्दास चाता था कि वो पैसे इखटा करके अपने पित इधन संचे करेगा तो लगेगा कि वो कोई पाप कर रहे है क्योंकि बिखारी अगर पैसा इकटा करता है तो वो पापी क्यालाता है लोग गलत नजरी ऐसे देखेंगे इसलिए वो जगदर को ये विश्वास दिलाना चाता था कि मेरे पास कोई पैसे नहीं है ना मेरी कोई पोटली लूटी गई है वाई तो चला जाए यहां से उसका मूर खराब होता है सूर्दास का अगला सवाल है खेल में रोना कैसा खेल हसने के लिए दिल बहलाने के लिए रोने के लिए नहीं है और इस कथन के अलोक में सूर्दास का चरितर बताओ कैसा है तो देखो जोपड़ी की राक वो देखता रहता है चांता रहता है पर उसके पैसे और उसकी पोटली उसको नहीं मिलती और जगदर उसे यह यकीन दिलाता है कि तुमारी जोपड़ी पूरी मतलब जो है भाई वो सूर्दास की जो जोपड़ी है वो बहरों ने जला दिये और तेरे पैस दे रहा है कि ये मेरे पैसे तो थे नहीं, शायद पिसले जनम में मैंने कोई ऐसा काम किया होगा, मतलब कि मैंने बैरो के चुराई होगा, ये उसी का दंड होगा, वो ऐसा सोच रहा है, ठीक है, और उसके उपर एक कलंक और लग गया, कि ये सुभागी के साथ कुछ गलत काम भी करता है, मनी मन भाई सुर्दास विचारा पस्ता रहा है, पैसा भी गया, घर भी गया, थोड़ी इज्जत बची थी, वो भी चली गई, थोड़ी वो जमीन बची हुई है, वो भी पतानी कब चली जाए, तो वो अपने अंधे पन को एक दुख मानता है, और कहता है कि अ अब होता कि है, अचानक उसका ध्यान जाता है, कि बीसु मिठुवा के साथ खेल रहा है, मतलब दोनों दोस्ते हैं, बीसु और मिठुवा, खीसु या ऐसे कुछ नाम है, वो मतलब खेल रहे होते हैं, गीसु, और वो खेल रहे होते हैं, और दोनों जो हैं भाई, वो खेल में रोते हो ठीक है अब वो बच्चे खेल रहे हैं और मिठवा रोता हुआ घर की और चला आ रहा था तो सूर्दास भी निरास था हतास भी था चिंता में भी था और उसे ऐसा लगता है कि मानो उसका हाथ पकड़कर खड़ा करते हुए कह रहा हो कि सच्चे खिलाडी कभी रो होते नहीं बाजी पर बाजी हारते हैं चोट पर चोट खाते हैं धक्के सहते हैं मैदान में डटे रहते हैं ठीक है उनकी तियोरियों पर बल नहीं पड़ता ये क्या इसमें बताया जा रहा है कि वो बच्चा होते हुए ये बात कह रहा है कि हार जीत होती है लाइफ में भी वो सोचता है और हिम्मत उनका साथ नहीं छोड़ती ठीक है खेल हसने के लिए होता है दिल वहनाने के लिए होता है रोने के लिए नहीं होता तो यही सुनकर सूर्दास में भी motivation आ जाता है और गर्व से खड़ाओ कर कहता है कि हाँ मैं फिर खड़ा हूँगा अगला कोशन है तो हम सो लाख बार बनाएंगे ये कथन में सूर्दास का character क्या बताता है तो देखो जोपड़ी जब जल जाती है उसकी पोटली वोटली सब चली जाती है सूर्दास के अंदर एक अलगी फिर एक motivation आता है वो उठ खड़ा होता है और अपने दोनों हातों से राख को उड़ाने लगता है और वहीं घीसू और मिठुआ के साथ सभी आकर सूर्दास के साथ राख उड़ाने लगते हैं और वो सूर्दास से बहुत प्रशने करते हैं सभी बच्चे खड़े होकर ठीक है राक ही राक हो जाती है चारों तरफ और मिठुआ कहता है कि दादा अब हम रहेंगे कहां सूर्दास कहता है कि दूसरा घर बनाएंगे बेटा अगर फिर किसी ने आग लगा दी तो दादा प्रियार है कि आप सो लाग बार जलाओ मैं परिश्रम करके मैंनत करके सो लाग बार बनाऊंगा तो यही था आज की इस वीडियो का जो मेरे नमारा जो था मैंने आपको बता दिया है वीडियो को लाइक करें फीडिबैक दें और वीडियो को शेयर करें जैहिंद जैवाद झाल झाल